हेलो दोस्तों, स्वागत करते हैं आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल jacpur पे। आज के इस वीडियो में हम लोग Class 9 का गणित का वायरल क्वेश्चन में Part 1 लेकर आए हैं। इसके पहले भी हमने काफ़ी सारे वीडियोस अपलोड किया है, यदि आप लोगों ने नहीं देखा है तो चैनल के प्लेलिस्ट पर जाकर उसको देख सकते हो, या नहीं तो आप हमारे आ, जो है डिस्क्रिप्शन में जाइए, वहाँ पर आपको लिंक मिल जाएगा सभी वीडियो देखने का। और वीडियो के एंड में आपको एक फोल्डर दिखेगा, जैसे ही आप उस पर क्लिक करोगे आप अपने सभी विषय की तैयारी अच्छे से कर सकते हो। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। हम देखते हैं आज का हमारा पहला सवाल। सबसे पहला सवाल देखिए, ये जो सवाल है ये काफ़ी इंपॉर्टेंट सवाल सब होगा, ठीक है, क्योंकि इसी तरह का सवाल आप लोगों के एग्जाम में देखने को मिलेगा। तो वीडियो बिल्कुल भी स्किप मत कीजिएगा, शुरू से लेकर अंत तक देखिएगा ध्यान से, ठीक है। ये सारा सवाल आपको इसी पैटर्न पे यहाँ पे देखने को मिलेगा, क्योंकि सवाल जो है वो सिलेक्टेड है, अच्छे लेवल के है और Jac board के द्वारा पूछा गया सवाल सब है, ठीक है। तो सभी सवाल इंपॉर्टेंट है। देखिएगा यहाँ पर पहला सवाल मैं आपसे कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन अपरिमेय संख्या है। अब यहाँ पर आप लोगों को अपरिमेय संख्या को पहचानना है। देखिए, जिस किसी का भी रूट अगर प्रॉपर ना निकले ना तो वो सीधा सीधा अपरिमेय संख्या हो जाता है, ठीक है, बाकी सभी परिमेय संख्या है। नेक्स्ट देखिए क्या है हमारा, निम्नलिखित में से कौन परिमेय संख्या है। इस बार क्या करना है, आपको परिमेय संख्या को पहचानना है। ये दोनों टाइप का सवाल आप देख लो, एक हो जाएगा बोलेगा आपसे कि कौन अपरिमेय संख्या है और कौन परिमेय संख्या है। ये दोनों में से कोई ना कोई एक सवाल आपको एग्जाम में देखने को मिलेगा, दोनों नहीं मिलेगा लेकिन दोनों में से कोई एक मिलेगा, ठीक है। तो यहाँ पे आप लोगों को दो नंबर में क्या करना है, अपरिमेय परिमेय संख्या को पहचानना है। तो कौन परिमेय है भाई, तो ये पे देखिए, ये तो होगा नहीं, ये भी इसका परफेक्ट रूट निकल नहीं रहा है, यहाँ पे तो कुछ दिया ही नहीं है, तो ये वाला ऑप्शन नंबर ए, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए क्या हो जाएगा, परिमेय संख्या है। या नहीं तो आप एकदम सीधा तोता का तरह रट लो कि जीरो जो है वो परिमेय संख्या, जीरो परिमेय संख्या, जीरो परिमेय संख्या, ठीक है। तो जीरो इज़ द हीरो, याद रखिएगा, ठीक है, एकदम एग्जाम में पूछेगा आपसे और आपको बना के आना है। क्वेश्चन नंबर तीन में देखिए क्या कह रहा है। क्वेश्चन नंबर तीन में आपसे कह रहा है कि जीरो पॉइंट सिक्स पे पावर बार किसके बराबर है। सिंपल है भाई, कुछ नहीं करना है आपको, जीरो पॉइंट सिक्स है, ठीक है, उसके ऊपर आपको बार दे दिया। क्या करना है आपको, सबसे पहले जो रियल नंबर है, ओरिजिनल नंबर, इसको आप लिख लो, ठीक है, लिख लिया, नीचे में बटा दे दीजिएगा। और जाएगा के ऊपर बार होगा ना, उतना नौ नीचे दे दीजिएगा। तो एक एक संख्या के ऊपर ना बार है, एक ही को छः के ऊपर बार है, इसीलिए आप वहाँ पे एक और नौ दे देना। उसके बाद करना क्या है, इसको सॉल्व कर देना है। तीन दूना छः, तीन तिहाई नौ, अब तो नहीं कटेगा, तो दो बटा तीन। अब ये दो बटा तीन देखिए कहाँ पे आपको दिख रहा है, तो दो बटा तीन आपको ऑप्शन नंबर ए में दिख रहा है ना, दो बटा तीन कहाँ दिख रहा है, ऑप्शन नंबर ए में, तो ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट जवाब हो जाएगा, ठीक है। चलते हैं अगले सवाल पे। अगला सवाल देखिए क्या रहा है, क्वेश्चन नंबर चार में। क्वेश्चन नंबर चार में आपसे कह रहा है कि चौंसठ पे पावर एक बटा दो, तो चौंसठ पे पावर एक बटा दो जो है इसका आपको सॉल्व करके बताना है। तो चलिए इसको सॉल्व करते हैं। देखिए ये चौंसठ है, चौंसठ पे पावर एक बटा दो है। अब इस यहाँ पर आपको ध्यान देना है कि पावर को ऐसा इस्तेमाल करेंगे ना कि हमारा ये नीचे वाला हर कट जाए, ठीक है। तो अगर हम इसको लिख सकते हैं आठ का स्क्वायर चौंसठ को, या तो आप चौंसठ लिखो या तो आठ का स्क्वायर लिखो, बात तो एक ही है। चौंसठ का मतलब भी चौंसठ और आठ का स्क्वायर का मतलब भी चौंसठ, अठी अठी चौंसठ होता है आठ का स्क्वायर का मतलब। अब ये पावर तो हमारा पहले से है एक बटा दो, इसको भी लिख दो। अब यहाँ पे आप ध्यान दोगे अगर तो ये दोनों पावर कैंसिल हो गया, दो से दो कट गया, बचा क्या आपके पास आठ पे पावर एक, और आठ पे पावर एक का मतलब आठ। कहाँ पे आपको दिख रहा है? ऑप्शन नंबर डी में दिख रहा है, ठीक है। चलो क्वेश्चन नंबर पाँच पे आते हैं। क्वेश्चन नंबर पाँच में आपसे करा है इनमें से कौन जो है वो बहुपद नहीं है, ठीक है। तो बहुपद नहीं है इसका क्या हो जाएगा आंसर बताइए। देखिए इनमें से जो बहुपद नहीं होगा वो हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी, ठीक है। याद रखिएगा ये काफ़ी फेमस क्वेश्चन है, कई बार एग्जाम में पूछा जा चुका है। बाकी सब बहुपद के फॉर्म में है, देख रहे हैं ए एक्स स्क्वायर के फॉर्म में है। अब यहाँ पे देखिए क्वेश्चन नंबर छः में कह रहा है कि बहुपद ये वाला जो इक्वेशन दिया गया इसका सबसे घात बताना है। तो जब भी कभी भी आपसे घात पूछे, जब कभी भी आपसे घात पूछे तो यहाँ पर जो भी इक्वेशन आप देख रहे हो, ये जो इक्वेशन आप देख रहे हो इसमें जो सबसे बड़ा पावर होगा एक्स का वही उसका घात होगा। तो यहाँ पे देख रहे हो कि तीन सबसे बड़ा पावर है, तो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, ठीक है। एक्स पे पावर तीन है सबसे बड़ा। नेक्स्ट देखिए क्या है, कह रहा है कि पी एक्स बराबर एक्स माइनस फाइव का शून्य का आपको बताना है। क्या बताना है? इसको थोड़ा सा मैं बड़ा करता हूँ ताकि आप, आपको जो समझ में आए, ठीक है। यहाँ पे देखिए कह रहा है कि P x x minus five का शून्य का आपको बताना है। कैसे होगा? तो हम लोग क्या करेंगे यहाँ पर, ये जो एक्स माइनस फाइव है ना, इसको जीरो के बराबर कर दीजिए और एक्स बराबर वैल्यू निकाल लीजिए फाइव। कहाँ पे भैया? ऑप्शन नंबर ए में। ऑप्शन नंबर ए हमारा सही जवाब हो जाएगा, ठीक है। याद रखिएगा सभी कोई। चलते हैं भाई अगले सवाल पे। क्वेश्चन नंबर आठ पे आइए। क्वेश्चन नंबर आठ में आपसे कह रहा है कि x प्लस वन से three x cube plus x minus one को भाग देने पर क्या शेषफल प्राप्त होगा। इस सवाल में थोड़ा सा मिस्टेक है, आप लोग सही कर लीजिएगा। यहाँ पे थ्री एक्स क्यूब नहीं है, थ्री एक्स स्क्वायर होगा, ठीक है, क्योंकि अगर हम इसके अकॉर्डिंग बनाते हैं तो हमारा ऑप्शन जो है मैच नहीं करेगा, ठीक है। तो इसलिए आप लोग जो यहाँ पे थ्री एक्स स्क्वायर कर लीजिएगा। अब जैसे ही यहाँ पे देखोगे आप कि यहाँ पे क्या है, एक्स प्लस वन है, तो आप एक्स प्लस वन बराबर जीरो कर लेना और एक्स का वैल्यू निकाल लेना माइनस वन, ठीक है। याद रखना हमने जो एक्स का वैल्यू निकाला वो कितना निकाला है, माइनस वन निकाला है, ठीक है। अब हम लोग क्या करेंगे, three x square plus one और माइनस वन, ठीक है, प्लस एक्स है बाबू यहाँ पे, ठीक है, माइनस वन। अब यहाँ पे देखो, यहाँ पे माइनस वन रखेंगे यहाँ पे तो थ्री हो जाएगा, यहाँ पे माइनस वन का स्क्वायर हो जाएगा, प्लस यहाँ पे फिर माइनस वन वैल्यू रख देना माइनस वन। माइनस वन का आप स्क्वायर करोगे ना तो वो हो जाएगा प्लस वन में, क्योंकि दो बार गुना होगा तो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, तो तीन को एक से गुना करोगे तो तीन ही हो जाएगा। अब प्लस माइनस माइनस वन हो जाएगा, अब माइनस वन यहाँ पहले से है तो माइनस एक माइनस एक माइनस दो हो गया, और यहाँ पे माइनस दो जो तीन में घटेगा तो कितना आ जाएगा, एक आ जाएगा। एक आपको कहाँ दिख रहा है, ऑप्शन नंबर ए में, ठीक है। और यही आपका क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। छोटा सा मिस्टेक था, आप लोग उसको सही कर लेना।
नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर नाइन में आपसे कह रहा है कि x square plus two x y plus y x square किसका समीकरण है, यानी आपको बताना है। तो ये तो फार्मूला बेस्ड सवाल हो गया, तो फार्मूला तो आप लोगों ने याद किया ही होगा, ए प्लस बी का whole square a square plus two a b plus b square. तो सीधा सीधा आप लोग देख पा रहे हो ये हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए में इसका सही जवाब हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर टेन में आपसे कह रहा है इनमें से कौन दो चर वाले रैखिक समीकरण है। तो भैया दो चर आपको कहाँ पे दिख रहा है, दो चर तो सिर्फ और सिर्फ आपको ऑप्शन नंबर बी में दिख रहा है, कहीं पर भी दो चर आपको दिख रहा है, एक्स वाई एक्स वाई कहीं पर भी एक साथ नहीं है, केवल और केवल इसी और यहाँ पे आप देख पा रहे हो कि एक्स और वाई बराबर वन आपको दिखेगा। क्वेश्चन नंबर अलेवन में आते हैं। क्वेश्चन नंबर अलेवन में आपसे कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा समीकरण का हल है, ठीक है, एक्स प्लस टू वाई बराबर छः समीकरण का हल है। तो आपको यहाँ पे ध्यान देने वाली बात है, हमने कई बार इस तरह के सवाल आपको बताया कि जैसे यहाँ पे आपको एक्स प्लस टू वाई दे दिया है, ठीक है, बराबर छः दे दिया, तो आपको हर हालत में इक्वेशन को बराबर करना है, यानी इधर आपको एक्स वाई का वैल्यू रखिए और छः लाने का प्रयास कीजिए, जिससे छः आ जाएगा वही आपका आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो डायरेक्ट हम आंसर पे आते हैं, इस वाले वैल्यू को पुटअप करते हैं, एक्स बराबर कितना हो जाएगा दो, यहाँ पे हमने दो रखा, और वाई का वैल्यू आप फिर से दो रख दो यहाँ पे, क्योंकि यहाँ पे वाई का दो है, तो दो दूना चार, और चार में दो जोड़ो छः, छः आ गया आपका, तो यही आपका आंसर हो जाएगा। बाकी आप सभी रख के देख लेना, आंसर आपका नहीं आएगा, तो जिससे आंसर आएगा वही आपका आंसर होगा, ठीक है, समझ गए। क्वेश्चन नंबर बारह पे आते हैं। क्वेश्चन नंबर बारह में कह रहा है कि क्या रैखिक समीकरण y बराबर थ्री एक्स आलेख बिंदु आ, मूल बिंदु से होकर गुजरेगा। तो यहाँ पर आप देखो y बराबर थ्री एक्स, ये पूछ रहा है कि ये मूल बिंदु से होकर गुजरेगा, तो भाई मूल बिंदु से गुजरने के लिए क्या चाहिए, जीरो चाहिए, x भी जीरो होना चाहिए, y भी जीरो होना चाहिए, आप लोगों को पहले से पता है। तो अगर हम यहाँ पर अगर हम यहाँ पे x का वैल्यू जीरो रख दे तो क्या ये जीरो हो गया? हाँ भैया बिल्कुल जीरो हो गया y का वैल्यू। चलिए एक बार आप क्या करो, अब y बराबर थ्री एक्स है तो इस बार क्या करो, y का वैल्यू जीरो रख दो, तो यहाँ पे हो गया थ्री एक्स, x का वैल्यू निकालोगे तो थ्री कहाँ चला जाएगा, जीरो के नीचे, जिसका मतलब होता है जीरो। तो x का वैल्यू भी जीरो आ रहा है, y का वैल्यू भी जीरो आ रहा है, इसीलिए जो है ये मूल बिंदु से गुजरेगा। ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, जी हाँ मूल बिंदु से क्या होगा, गुजरेगा। क्वेश्चन नंबर हम तेरह की बात करें तो कह रहा है कि y अक्ष का समीकरण क्या होगा। तो देखो भैया y अक्ष का समीकरण तभी होता है जब x हमारा क्या हो जाता है, जीरो हो जाता है, ठीक है। नेक्स्ट देखिए मूल बिंदु का जो निर्देशांक होता है वो क्या होता है, जीरो जीरो होता है। ऑप्शन नंबर ए हमारा सही जवाब हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन पे आइए। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन में आपसे कह रहा है कि आकृति में बिंदु P का निर्देशांक ज्ञात करना है आपको। यहाँ पे देखिए ध्यान से, इस वाला जो आकृति है इसका बिंदु P का निर्देशांक आपको निकालने के लिए बोला, और बिल्कुल ये वाला सवाल आपके एग्जाम में छपेगा, ठीक है। थोड़ा सा इधर उधर हो सकता है लेकिन सवाल छपने का सेम प्रोसेस है, यही इसी तरह से आएगा। तो अगर आप इसको समझ गए तो आप किसी भी सवाल को बना सकते हो, ठीक है। तो ये वाला बिंदु P है, और निर्देशांक बताने के लिए ना पहले हम लोग x का वैल्यू बताते हैं फिर y का वैल्यू बताते हैं। पहले x का वैल्यू बताएंगे फिर y का। तो पहले x axis देखिए ये कहाँ पे काट रहा है, तीन पे, तो यहाँ पे हो जाएगा तीन, और यहाँ पे कहाँ पे काट रहा है, दो पे, तीन दो, तो ये इसका हो जाएगा तीन दो, इसका निर्देशांक कितना हो जाएगा तीन दो। देखिए तीन दो कहाँ पे आपको दिखेगा, ऑप्शन नंबर ए में, ऑप्शन नंबर ए हमारा सही जवाब हो जाएगा तीन दो, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन में आइए। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन में आपसे कह रहा है कि रेखाएं समांतर होती ही यदि वे प्रतिच्छेद नहीं करती है, कथन निम्नलिखित रूप दिया गया है, ये क्या है, ठीक है। तो ये सब थ्योरी है, थ्योरिकल बातें हैं, तो आपको जो है इसको याद करना होगा। ये एक क्या है, परिभाषा है। ऑप्शन नंबर बी हमारा सही जवाब हो जाएगा। बिल्कुल रट्टा मारना होगा इसको, और कोई उपाय नहीं है आपके पास क्योंकि समय बहुत कम बचा है। नेक्स्ट देखिए क्या है, यदि किसी त्रिभुज का एक कोण अन्य दो कोणों के योग के बराबर है तो वह कैसा त्रिभुज है आपको बताना है, ठीक है। सीधी सी बात है, आप लोगों को पता है इस तरह के त्रिभुज को हम लोग कौन सा त्रिभुज बोलते हैं, तो इस तरह के त्रिभुज को हम लोग बोलते हैं समकोण त्रिभुज। क्या बोलते हैं, समकोण त्रिभुज बोलते हैं। ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, है ना, क्योंकि समकोण त्रिभुज में ही हम लोग फॉर्मूला लगाते हैं, कर्ण का स्क्वायर बराबर लंब का स्क्वायर जोड़ आधार का स्क्वायर, तो दो भुजाओं का योग तीसरी भुजा के क्या होता है, बराबर होता है, ठीक है। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर एटीन में देखिए, क्वेश्चन नंबर एटीन में फिर से एक फिगर दिया गया है और इस तरह का सवाल भी आप लोगों के एग्जाम में काफ़ी पूछा जाएगा, काफ़ी, ठीक है। देखिए तो ये देखिए कैसे बनेगा, ये कुछ नहीं करना है। देखिए यहाँ पे आपको क्या दिया है, यहाँ पे दिया है आपका फोर एक्स होना चाहिए यहाँ पे ना, फोर्टी कैसे लिखा है देखिए, यहाँ पे पेंसिल से थोड़ा सा मिस्टेक लग रहा है, ये एक्स का वैल्यू बताना, यहाँ पर भी एक्स होगा तो फोर एक्स फोर नहीं, यहाँ पे शायद फोर्टी है, ठीक है, सही कर लेना आप लोग। यहाँ पे फोर्टी डिग्री है, चालीस डिग्री है यहाँ पे, फिर फोर एक्स है, फिर थ्री एक्स है। तो देखिए यहाँ पे होता क्या है कि एक रेखा होती है ना, तो यहाँ से यहाँ तक का जो एंगल बनता है बाबू वो एक सौ अस्सी डिग्री का बनता है, ठीक है। तो आप लोगों को करना क्या है, सिंपल सी बात है, सभी को जोड़ दो, चालीस प्लस चार एक्स प्लस थ्री एक्स, सबको मिलाकर कितना हो जाना चाहिए, एक सौ अस्सी। तो देखो यहाँ पे चार और तीन कितना हो गया बाबू, सात एक्स बराबर एक सौ अस्सी, इस चालीस को उस तरफ ले जाओ, माइनस चालीस हो जाएगा, ठीक है। तो सेवन एक्स बराबर कितना हो जाएगा, एक सौ चालीस। एक्स का वैल्यू निकालोगे ये सात से कट जाएगा कितना बार में, बीस बार में, तो बीस डिग्री एक्स का वैल्यू आंसर आ गया। तो बीस देखिए कहाँ पर है, ऑप्शन नंबर ए में, ऑप्शन नंबर ए में है हमारा बीस डिग्री, ठीक है, यही आंसर हो जाएगा, ठीक है ना, समझ गए आप लोग। नेक्स्ट देखिए क्या है क्वेश्चन नंबर नाइनटीन में, क्वेश्चन नंबर नाइनटीन में ये वाला सवाल ना हंड्रेड एंड टेन परसेंट ये सवाल छपेगा आपके एग्जाम में, इसलिए इसको अच्छे से देखना, ठीक है। देखो ये वाला फिगर आपको देगा, ठीक है, और कहेगा आपसे इस वाले इस वाले को निकालने के लिए, बीच वाले को, और हो सकता है कि आपका यहाँ पे वैल्यू को चेंज कर दे, तो आपको बिल्कुल भी घबराना नहीं है। आप देखिए करेंगे कैसे, कुछ मत करना, एक रेखा खींचना, ठीक है, एक रेखा यहाँ पे खींच देना, एक रेखा इसमें सटा के जैसे आप खींचोगे ना, ये होगा क्या, हम आपको बताते हैं, ये होगा क्या, ये रेखा इस रेखा के पैरेलल हो जाएगा और इस रेखा के पैरेलल हो जाएगा, समानांतर हो जाएगा। अब देखो ये जो अंदर अंदर का जो कोण होता है ना, वो एक सौ अस्सी डिग्री होना चाहिए, ठीक है, इसके अंदर से इसके अंदर से कोण एक सौ अस्सी डिग्री पुरना चाहिए, ये नियम है, ठीक है, पहले पढ़ना चाहिए आप लोगों को, अब काफ़ी समय निकल चुका है तो आप लोग बस डायरेक्ट समझो।
कि अंदर अंदर का कोण 180 होना चाहिए, तो 130 यहाँ है तो यहाँ कितना होगा बाबू, 50 होगा। उसी प्रकार से अंदर अंदर का कोण 180 होना चाहिए, तो ये अगर 110 है तो ये कितना होगा, आप बोलोगे सर 70 होगा। तो हमने अभी आपको बताया कि एक रेखा पर यहाँ से यहाँ तक का जो एंगल बनता है वो बनता है 180 का। तो इधर वाला भाग 70 का है, इधर वाला भाग 50 का है, तो बीच वाला भाग कितना का होगा, तो सात पाँच बारह एक सौ बीस, तो बीच वाला भाग कितना हो गया 60 डिग्री का। कितना हो गया 60 डिग्री। ऑप्शन नंबर सी हमारा सही जवाब हो जाएगा। अब आप तीनों को जोड़ो, देखो 180 हो जाएगा। ठीक है, समझ में आ गया? अगर समझ में आ गया तो वीडियो को प्लीज़ लाइक कर देना, शेयर करना एंड सब्सक्राइब नहीं किया होंगे तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। ठीक है, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी पे आते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी बहुत ही फेमस है, कई बार पूछा है ये वाला सवाल, कई बार हमने देखा है, कई बार एग्जाम में ये पूछता आ रहा है कि निम्नलिखित में से कौन त्रिभुज की सर्वांगसमता की एक कसौटी नहीं है। तो बताइए भैया कौन सी कसौटी नहीं होगा, सही जवाब बताइए इसका। देखिए यहाँ पे जो होता है ये वाला नहीं होगा, ऑप्शन नंबर सी। ठीक है, ऑप्शन नंबर सी नहीं होगा। तो हमने आज के इस वीडियो में 20 सवालों को डिस्कस किया। नेक्स्ट पार्ट जल्दी लेकर आएंगे ताकि आप लोगों का जल्दी से सिलेबस को कंप्लीट कर लिया जाए। वीडियो को लाइक कर दीजिएगा एंड कमेंट कीजिएगा कि आपको ये वीडियो कैसा लगा एंड प्लीज़ शेयर कीजिए अपने सभी दोस्तों को एंड सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you.